जय हिंद दोस्तों, आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपको job चाहिए तो आपको कौन से एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहिए और उसमें आपको क्या चीज़ सर्च करना चाहिए और कैसे आपको job मिल सकता है और, और अलग-अलग कंपनियां कैसे आपको उसमें दिखेगी। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले दोस्तों मेरा ये एक्सपीरियंस है दो, आ, आ, दो एप्लीकेशन से। दोस्तों मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि ये मेरा एक्सपीरियंस है, इसके कारण न कि मैं इन दोनों कंपनियों को प्रमोट कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने खुद ने इस एप्लीकेशन पे अपलोड किया है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। आ, आप लोगों को बता दूँ सबसे पहले कि कॉल आते हैं वहाँ से, कॉल आने के बाद इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू होने के बाद सेलेक्ट होते हैं तब आपको job मिलता है। ऐसा नहीं कि आपने अपलोड कर दिया और आपको कॉल आ गया और आपको तुरंत के तुरंत नौकरी मिल जाएगी। तो कभी भी आप जब सामने से कॉल आएगा तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, टाइमिंग दिया जाएगा, तभी आप उस टाइम पे पहुंचिए, इंटरव्यू दिए दीजिए और उसके बाद जब आप क्लियर हो जाएंगे तब आप इंटरव्यू ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों ये है naukri.com। नौ, naukri.com में मैंने स्टार्टिंग में अप किया था, मैंने डेटा अपडेट अपना, तो मुझे हर जगह से कॉल आने चालू हो गए थे। लाइक जिस फील्ड में भी आप जाना चाहते हो, सेल्स मार्केटिंग हो गया, मार्केट हो गया, फार्मेसी हो गया, और फिर डिजिटल प्लेटफॉर्म हो गया, क्लासेस हो गया, ऐसे बहुत सारे कैटेगरीज़ है जिसमें हम job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, अपना एक रिज्यूम बना लेना है, रिज्यूम जिसमें कि आपका मोबाइल नंबर, मेल आईडी और आप आपने पहले कभी काम किया है कि नहीं किया है, अपना जितना भी सेल्फ इंट्रोडक्शन है वो लिख, वो उसमें रिज्यूम में सारे अपडेट कर लेना है। उसके बाद वो रिज्यूम का पीडीएफ बना करके इस नौकरी, naukri.com पे प्रोफाइल में जाके आपको अपलोड कर देना है। सेम उसी तरह दोस्तों आपको इंडीड पे भी कर देना है। इंडीड पे भी आपको सेम डॉक्यूमेंट का जो आपका रिज्यूम रहेगा वो अपलोड कर देना है। अब दोस्तों उसके जब आपका अपलोड हो जाएगा तो ऊपर search engine search search option आएगा कि आप किस टाइप का job सर्च करना चाहते हो। अगर आपको नहीं समझ में आया तो दोस्तों उसके लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा जिसमें कि कैसे सर्च करते हैं वो भी बता दूंगा, लेकिन ये वीडियो थोड़ा ध्यान से देखिए ताकि आपको पूरा समझ में आए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि job ढूंढने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप कोई भी job के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उसमें आपका इंटरेस्ट होना ज़रूरी है। अगर दोस्तों आपके इसमें अगर आपको किसी job में इंटरेस्ट नहीं रह नहीं रहा तो फिर आप उस job को करके भी आपको कोई मतलब नहीं है। तो इससे पहले आप अपने जिस जो काम करना चाहते हो उसमें इंटरेस्ट बनाइए, आपको किस job में जाना है, क्योंकि आप उस job में दो तीन साल तक काम करोगे, ठीक है। अगर आप टेम्परेरी भी करना चाहते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेम्परेरी भी कर सकते हो, लेकिन एक मेरा एक सुझाव है कि अगर आप कोई काम स्टार्ट कर रहे हो तो एक लगन के साथ कीजिए, मेहनत के साथ कीजिए और अपने अच्छा इच्छा अनुसार कीजिए। उसके बाद दोस्तों है आपका गोल। अगर आपका गोल बड़ा है तो दोस्तों जैसे लोग बहुत लोगों को गवर्नमेंट नौकरी चाहिए, प्राइवेट नौकरी चाहिए, और बहुत लोगों को बाहर जाना है, विदेश जाना है। तो दोस्तों अपने इस कैटेगरी के हिसाब से job ढूंढिए, अपने उस हिसाब से एजुकेशन ढूंढिए। और आप लोगों को बता दूँ दोस्तों कि एटलीस्ट आप लोग ग्रेजुएशन कंप्लीट कीजिए। अगर आप ट्वेल्थ बेस पे भी job ढूंढना चाहते हो तो आप सर्च कर सकते हो, और अगर आप ग्रेजुएशन बेस पे भी job के लिए अप्लाई कर सकते हो तो भी सर्च कर सकते हो। इसमें और दोस्तों ऑल टाइप की job मिलेंगे आपको और ऑल कैटेगरी आपको सर्च करना पड़ेगा, तभी आपको मेंशन होएगा। उसके बाद दोस्तों आप वैलिड डॉक्यूमेंट आपको बताया जाएगा कौन से डॉक्यूमेंट आपको आ, मतलब लेके आने हैं job के टाइम पे, ठीक है। तो अपने वैलिड डॉक्यूमेंट किसी से शेयर मत कीजिए, जहाँ पे आपको लगे वहाँ पे आपको देना चाहिए। जेन्युइन बन जेन्युइन कंपनी लगे तो आप दे सकते हो। और लास्ट में दोस्तों आप लोगों को बताना चाहूँगा कि क्या होता है कि कभी-कभी ऐसे प्लेटफॉर्म पे हम लोग चले जाते हैं जहाँ पे दोस्तों कि हमसे पैसे मांगे जाते हैं। बहुत आप लोगों को पता है कि सोशल मीडिया चीज़ है, ठीक है, आपके डॉक्यूमेंट का गलत फ़ायदा भी उठाया जा सकता है। तो मैं आप लोगों को बस यही कहना चाहता हूँ कि दोस्तों job के लिए अगर आपसे कोई पैसे मांगे पाँच सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये या या पंद्रह सौ रुपये कि आपकी job फिक्स हो गई, आप मुझे पाँच सौ रुपये दे दो, छः सौ रुपये दे दो, तो आप किसी को भी मत दीजिएगा। क्योंकि दोस्तों ये जो प्लेटफॉर्म है टोटली फ्री है, किसी का कोई भी चार्ज नहीं लेता है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद आप लोगों को कहना चाहूँगा कि अपना detail, PAN card, Aadhaar card ऐसा किसी प्लेटफॉर्म पे ना शेयर करें, अपना मोबाइल नंबर ना शेयर करें, ओटीपी वगैरह ना शेयर करें। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका जो आ, मतलब डॉक्यूमेंट रिलेटेड कुछ भी रहेगा कहीं पे भी शेयर नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को कहना चाहूँगा कि आप जब भी नौकरी करने जा रहे हैं तो आप एटलीस्ट अपना प्रोफाइल चेक कर लीजिए अच्छे से कि उसमें कोई गलती ना हो, नहीं तो आपने प्रोफाइल कुछ अलग अपडेट किया है और फिर आप जो रिज्यूम कैरी कर रहे हो, जो सामने इंटरव्यू के पास लेके जा रहे हो, वो वहाँ पे कुछ अलग लिखा हो, तो सेम जो आप इंटरव्यू के पास इंटरव्यू में लेके जाने वाले डॉक्यूमेंट सॉरी रिज्यूम, वो वही चीज़ अपलोड कीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो बना सकता हूँ।